गाइस microsoft Edge की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे Microsoft Edge के अंदर chrome extensions को ऐड या इंस्टॉल कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर chrome extensions को ऐड या इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपने Microsoft Edge ब्राउज़र ओपन करना है एंड then आपने जाना है थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद गाइज़ यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा extensions का, तो आपने extensions के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मैनेज extensions, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा extensions के अंदर क्रोम वेब स्टोर, तो आपने क्रोम वेब स्टोर के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ यहाँ पर आपके पास ये मैसेज शो होगा, you can now add extensions from the Chrome web store to Microsoft Edge. So आपने यहाँ से इसको अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद गाइज़ आपने यहाँ पर एक्सटेंशन को सर्च करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं क्रोम वेब स्टोर। सो अगर आप किसी एक्सटेंशन को क्रोम वेब स्टोर से ऐड करना चाहते हैं अपने Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर, तो आप यहाँ से फिर ऐड कर सकते हैं, राइट। लेट से मैं गूगल ट्रांसलेट को करना चाहता हूँ तो मैं गूगल ट्रांसलेट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ एंड क्लिक कर लेने के बाद गाइस मैं यहाँ पर ऐड टू क्रोम के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर लेने के बाद गाइज़ ये एक्सटेंशन जो है ये मेरे Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर ऐड हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक्सटेंशन मेरे Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर ऐड हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गूगल ट्रांसलेट। तो आप इसी तरह किसी भी एक्सटेंशन को अपने Microsoft Edge ब्राउज़र के अंदर ऐड कर सकते हैं क्रोम वेब स्टोर से, राइट। एंड दैट्स इट. आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड uh, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and good bye.